वाणी को विराम देने के पहले मैं दो पंक्तियाँ मुंडे जी को समर्पित करना था।
बहुत संक्षेप, बहुत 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 संक्षेप में, जी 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 जी।
दो पंक्तियाँ हैं, दो पंक्तियाँ हैं कि सूर्य सूर्य फिर भी उगेगा, धूप फिर भी खिलेगी, सूर्य फिर भी उगेगा, धूप फिर भी खिलेगी, किंतु इस महाराष्ट्र की ममतामयी माटी में गोपीनाथ की महक, गोपीनाथ की महक निरंतर बहती रहेगी, बहती रहेगी, बहती रहेगी।
ABHIRAM SINGH जी के इस सबब के बाद कुछ कहने को रह नहीं जाता। MUDDE KI BAAT में फिलहाल इतना ही। मुझे ABHIRAM SINGH जी को और MUDDE KI BAAT की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, लेकिन इसके बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। देखते रहिए LEMON NEWS।
मार्केट समझना नहीं है कोई रॉकेट साइंस।
रही हैं। जाहिर है, देश की हजारों किलोमीटर लंबी समुद्री सरहद की सुरक्षा करना आसान।
LEMON NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं SYED SALMAN और आप देख रहे हैं MUDDE KI BAAT। MUDDE KI BAAT में राजनीति से हटकर, समाज सेवा से हटकर हम आज एक ऐसे विषय पर, एक ऐसे विषय व्यक्ति से बात करेंगे। आपको पता ही है GOPINATH MUNDE जी का देहांत हो गया। उन्हीं के मित्र से हम आज चर्चा करेंगे GOPINATH MUNDE की। बात हम कर रहे थे GOPINATH MUNDE की। महाराष्ट्र के कद्दावर नेता का देहांत हुआ। इस बीच GOPINATH MUNDE जब पहली बार उप मुख्यमंत्री बने थे, भारतीय जनता party के शासनकाल के समय उनके साथ एक व्यक्ति जो चुन कर गया था विधानसभा में, परछाई की तरह GOPINATH MUNDE के साथ वो शख्सियत रही ABHIRAM SINGH की। ABHIRAM SINGH जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज जब गोपीनाथ मुंडे जी को याद कर रहा है पूरा महाराष्ट्र, हम गोपीनाथ मुंडे जी से जुड़ी हुई, गोपीनाथ मुंडे के व्यक्तिगत जीवन से जुड़ी हुई वो बातें शेयर करना चाहेंगे ABHIRAM SINGH के थ्रू, जो गोपीनाथ मुंडे के साथ रहते हुए अभिराम जी ने महसूस की थी। उससे पहले हम गोपीनाथ मुंडे जी के से जुड़ी हुई एक खबर दिखा लेते हैं और फिर आते हैं ABHIRAM SINGH जी के पास।
महाराष्ट्र में bjp के सबसे बड़े नेता रहे गोपीनाथ मुंडे के अचानक हुए निधन से न सिर्फ bjp सदमे में है, बल्कि उनके गृह क्षेत्र बीड में भी शोक का माहौल है। गोपीनाथ मुंडे का राजनीति में आना भी एक संयोग था। दरअसल गोपीनाथ मुंडे की मुलाकात प्रमोद महाजन से हुई। तब दोनों अंबेजोगाई में एक कॉलेज में पढ़ा करते थे। दोनों की दोस्ती धीरे धीरे आगे बढ़ती रही और प्रमोद महाजन गोपीनाथ मुंडे को छात्र राजनीति में ले आए। गोपीनाथ मुंडे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के सदस्य बने और छात्र राजनीति में हिस्सा लेने लगे। हालाँकि गोपीनाथ मुंडे ने कभी किसी छात्र चुनाव में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन वो छात्र राजनीति का सक्रिय हिस्सा रहे। महाराष्ट्र में जब sevsena की सरकार थी और मनोहर जोशी मुख्यमंत्री थे, तब गोपीनाथ मुंडे महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री की ज़िम्मेदारी संभाल रहे थे। गोपीनाथ मुंडे को महाराष्ट्र में bjp का सबसे बड़ा चेहरा माना जाता रहा। गोपीनाथ मुंडे मूल रूप से वंजारी जाति से ताल्लुक रखते थे और गोपीनाथ मुंडे के ही आने का असर था कि जिस bjp को ऊपरी जाति वाले लोगों की party माना जाता था, गोपीनाथ मुंडे ने उस bjp को ओबीसी तक भी पहुँचा दिया। बीड क्षेत्र में गोपीनाथ मुंडे का काफ़ी प्रभाव रहा है। प्रमोद महाजन और गोपीनाथ मुंडे की दोस्ती इस कदर परवान चढ़ी कि प्रमोद महाजन ने अपनी बहन प्रज्ञा की शादी गोपीनाथ मुंडे से करा दी। 2014 लोकसभा चुनाव के लिए जब गोपीनाथ मुंडे पूरे देश में घूम घूम कर bjp के लिए प्रचार कर रहे थे, तब उनकी बेटी उनके गृह क्षेत्र में उनके लिए प्रचार कर रही थी। माना यही जा रहा है कि गोपीनाथ मुंडे के जाने के बाद उनकी बेटी को उनकी राजनीतिक विरासत मिल सकती है। बहरहाल, गोपीनाथ मुंडे का जाना bjp के लिए किसी सदमे से कम नहीं है। केंद्र में ग्रामीण विकास मंत्री रहे गोपीनाथ मुंडे का दिल्ली में उस वक्त निधन हो गया जब वो मुंबई जाने के लिए एयरपोर्ट की तरफ़ जा रहे थे। उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट लालकृष्ण आडवाणी के घर के पास ही हुआ। उन्हें फ़ौरन सफदरजंग अस्पताल ले जाया गया, जहाँ डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। आपको बता दें कि गोपीनाथ मुंडे एयरपोर्ट से अपने गृह क्षेत्र बीड जाने के लिए ही निकले थे। वहाँ पर उनको कई जनसभाओं को संबोधित करना था और उनके लोग उनकी स्वागत की तैयारी कर रहे थे। लेकिन गोपीनाथ मुंडे के निधन से पूरे बीड में शोक का माहौल है। गोपीनाथ मुंडे के परिवार वाले दिल्ली पहुँच चुके हैं और बुधवार को उनके गाँव परली में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। Bureau report, Lemon News.
एक नज़र डाली हमने गोपीनाथ मुंडे के राजनीतिक कैरियर पर। उस कैरियर पर जिस पर रहते हुए उन्होंने आम जनता से संपर्क रखा, उस कैरियर पर जिस पर रहते हुए उन्होंने भारतीय जनता party के आम कार्यकर्ताओं तक ये संदेश बड़ी आसानी से पहुंचाया कि अगर संघर्ष करो, जनता के बीच में रहो तो बुलंदियां छुई जा सकती हैं। गोपीनाथ मुंडे के रूप में एक महाराष्ट्र के जन नेता को खोने का गम बहुत दिनों तक महसूस किया जाएगा। इस वक्त हमारे साथ ABHIRAM SINGH जी हैं, जो उन्होंने कुछ मैसेजेस दिखाए जो वो करते थे। गोपीनाथ जी को रिप्लाई आता था, वो कहते थे कि Sudama, call back to Sudama, यानी वो अगर गोपीनाथ कृष्ण तो ABHIRAM SINGH जी सुदामा के रूप में ख्यात थे अपने समय में जब वो एक साथ विधानसभा के सदस्य थे। अभिराम जी, आपका पहले तो बहुत बहुत स्वागत है। एक ऐसे कार्यक्रम में हमने खास कर आपको इसलिए आमंत्रित किया, मुंडे जी की नज़दीकियां आपके साथ रही। मुंबई में जितने भी कार्यक्रम हुआ करते थे उस दौर में हम देखा करते थे, आप उनके साथ साए की तरह रहते थे, कृष्ण और सुदामा की जोड़ी कहे जाते थे। कैसे, पहले तो आप संक्षेप में बताएं कि ये आपको गोपीनाथ मुंडे जी का जाना कैसा लगा?
सर्वप्रथम जब पहली बार हम सुबह के दिन कल ये घटना के बारे में मालूम हुआ कि एक्सीडेंट, फिर एक तुरंत एक मित्र से मैंने पूछा, मैं इस मॉर्निंग वॉकिंग में था, तो उन्होंने पूछा क्या ठीक ठाक है? बोले आप नहीं रहे, हम एकदम सन्न से रह गए, एक झटका सा आया, ऐसा एहसास हुआ कि एक, एक शून्य हो गया है, प्रातःकाल की सूर्य की रश्मियां नहीं दिख रही हैं और संध्या काल का अंधेरा दिख रहा है। दो मिनट के बाद तुरंत मैं वापस आया, पता है। तो सर्वप्रथम मैं इस मीडिया के माध्यम से एक मित्र के रूप में मुंडे जी का जो मित्रता का स्वरूप था, और हमेशा मैं उन्हें गोपीनाथ, मैं लिटरेचर के साथ जुड़ा रहता था तो उन्हें यही कहता था कि गोपीनाथ मतलब कृष्ण सुदामा, और मैं हमेशा एक मित्र बनकर रहना चाहता हूँ गोपीनाथ जी, और इसका उदाहरण सदैव उन्होंने दिया। तो इस मामले में एक सुदामा, एक सामान्य सुदामा मित्र की हैसियत से मैं पूरे अपने परिवार की तरफ से, अपने क्षेत्र की तरफ से, जो चार बार चुनाव लड़कर भारतीय जनता party से और वहाँ पर दस वर्ष तक सतत एक आमदार के रूप में रहकर जनता की भावना, जनता का प्रेम और मुंडे जी का जो मेरे क्षेत्र से अति लगाव, उस हिसाब से परिवार की तरफ से, हमारे जनता की तरफ से गोपीनाथ जी को आदरांजलि, श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ।
जी।
और उसके साथ उनके परिवार को भगवान ऐसी शक्ति दे कि उनके बच्चे, उनके परिवार को एक यह शक्ति सहन करने के दे, क्योंकि मुंडे जी गोपीनाथ थे, कृष्ण, उनमें सदैव एहसास रहता है।
अभिराम जी जी जी। जी। अभिराम जी अभिराम जी भारतीय जनता party के विधायक रहे अपने कार्यकाल के दौरान और जब मुख्यमंत्री थे गोपीनाथ मुंडे जी, उस दौरान की, उससे पहले की उनकी मित्रता थी।
कृष्ण मैं
किन्हीं कारणों से अभिराम जी ने भारतीय जनता party छोड़ी और राष्ट्रवादी congress party का दामन थामा। ऐसे समय में भी इनकी मित्रता बनी रही।
नहीं, मैं
क्या कहेंगे अभिराम जी?
मैं सर्वप्रथम गोपीनाथ जी मुंडे से 1980 में जब भारतीय जनसंघ से भारतीय जनता party बना और ये बांद्रा के इस प्रांगण में दरिया के किनारे मुंडे जी से मुलाकात हुई। मैं उस समय माने बत्तीस तैंतीस वर्ष का था और मुंडे जी भी समकक्ष माने एकदम ज्वलंत दबंग और एक ऐसा नेतृत्व था प्रमोद जी और जितने नेता, क्योंकि मैं विले पार्ले में पहली क्लास से पढ़ा, पार्ले का स्वयंसेवक था, इस हैसियत से मैं एक सामान्य कार्यकर्ता के व्यवस्था के रूप में था। मुंडे जी से मुलाकात हुई। इसके बाद 1984 में जबकि इंदिरा गांधी जी का असिसिनेशन हुआ और उसके बाद लोकसभा का चुनाव हुआ, भारतीय जनता party के दो सांसद चुनकर आए और party की तरफ से ये हुआ कि सब जगह से युवक और फाइटर लड़ने वाले, क्योंकि 411 लोकसभा का सीट आने के बाद सब एकदम शांति फैल गई। मुंडे जी, प्रमोद जी थे, उन्होंने कहा ऐसा, जब मेरा नाम का प्रपोजल गया और बुलाया गया मुलाकातें से, मैंने मुंडे जी से और प्रमोद जी से यही पूछा कि हम एक सामान्य कार्यकर्ता जो कभी वार्ड अध्यक्ष नहीं रहा, आप क्यों सांताक्रूज विधानसभा 1952 से और उस समय 85 तक एक बार भी congress के हाथ से नहीं रही? तो उस समय मुंडे जी का जवाब था कि तुम अटल मिशन के, हम लोग अटल मिशन के सिपाही है, देशभक्ति के लिए हमें एक सिपाही को लड़ना है, परिणाम की चिंता नहीं करना है। अगर हम लड़ते लड़ते देश के लिए समर्पित हो गए तो ये महक तुम हमारे इस मिशन के सिपाहियों का है और लड़ा।
जी। आ, आप उनकी कार्यशैली को बड़े करीब से आपने देखा, आप उनके आ, राष्ट्रवादी congress party में आप एनसीपी में गए, संबंधों में कितनी कड़वाहट आई या कि संबंध बिल्कुल जस के तस बने रहे, कितना संबंधों को मान देते रहे गोपीनाथ मुंडे जी?
नहीं, उसके पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि 85 के बाद पाँच वर्ष हारने के बाद संघर्ष करता रहा 90 में चुने गए 90 में चुने गए और 90 में विरोधी पक्ष नेता sevsena के सर मनोहर जोशी सर हुए और फिर जाकर 92 में वहाँ पर नागपुर में पहली बार गोपीनाथ जी मुंडे विरोधी पक्ष नेता हुए और आक्रामकता, आंदोलन, एजिटेशन, आठ आठ घंटे तक एयरपोर्ट बंद रखना, इस हिसाब से हम करते रहे।
जी, पहली बार विधायक जी।
इसलिए गोपीनाथ जी मुंडे एक दबंग लड़ाकू थे, वो पसंद करने लगे और एक मित्रता हो गई।
वो मित्रों को कितना मित, जी, मित्र तो मित्रों को कितना मान देते रहे वो?
अब अब मैं ये आज मैं टीवी में देख रहा था कि उन्होंने गोपीनाथ जी का सब बड़े लोगों के साथ, जैसे विलासराव देशमुख, उनकी मित्रता, छगन भुजबल जी के साथ, वो भी दबंग आज तक नेता, उनकी मित्रता उनकी मित्रता टीवी पर दिखाई जाती है।
जी।
लेकिन मैं एक उदाहरण देता हूँ, जब नाइनटीन टू थाउज़ेंड फोर में दो बार यानी आमदार रहने के बाद मुझे 2004 में गोपीनाथ जी मुंडे की अध्यक्षता में मुझे टिकट किसी परिस्थिति के कारण नहीं मिला, नहीं देना पड़ा। एक परिस्थितियाँ रहती हैं संविधान की, और वहाँ एक व्यक्ति निर्णय नहीं लेता, ग्रुप लेता है, यानी मुझे नहीं मिला और 2005 में राष्ट्रवादी में जुड़ गया।
जी जी।
और इसके बाद, इसके पहले भी उनका हर शादी ब्याह पारिवारिक रिश्ता हमारा बना रहा। और एक उदाहरण मैं देता हूं कि जब शरद पवार जी की party में 2005 में मैं शामिल हुआ, इसके बाद मेरे डॉक्टर बेटे का एक बेटी पैदा हुई खुशी, ग्रांड सर हमारी पोती, उसका एक वर्ष का पूरा होने पर जन्मदिन मनाया।
जी।
मैंने शरद पवार साहब को निमंत्रित करने के लिए दिल्ली जाकर निमंत्रित किया और पवार साहब भी एक व्यवहारिक और दोनों दिल से सामान्य कार्यकर्ता के साथ खड़े रहते, उन्होंने स्वीकृति दे दी। इसके बाद मुंडे जी का तो मेरा घर आना जाना, पारिवारिक उनके सारे ये बच्चियां सब आना जाना, उनके घर में खाना, पहले से संबंध बना रहा। party छोड़ने के बाद भी उन्होंने उस समय कहा था कि अभिराम, मैं किस परिस्थिति में टिकट नहीं दे सका, वो एक विषय और है, लेकिन अभिराम तुम जो कहते हो कुछ सुदामा, तो ये तुम हमारे सुदामा बने रहोगे, हम मित्र रहेंगे।
जी। जी।
फिर जब मैं उनको जाके निमंत्रण दिया तो मुंडे जी को एक पीड़ा थी कि वो टिकट नहीं दिए तो राष्ट्रवादी में गए, बार बार बोलते थे कि प्रयत्न करो तुम वहाँ कुछ मिले। जब निमंत्रण दिया तो मैंने बताया कि माननीय शरद पवार साहब भी मेरे ग्रैंड डॉक्टर के खुशी के जन्मदिन पर आ रहे हैं। फिर उन्होंने तुरंत कहा कि अभिराम, मेरा जो है शरद पवार साहब के सामने हमेशा हमेशा उनके सामने ज्वलंत यानी प्रतिवाद रहा है, हम हमेशा एक दूसरे पर आक्रामक रहे हैं और मैं ज़्यादा रहा, तो कहीं मेरे आने के कारण हम वो सामने पड़े, अभिराम तुम्हारे ऊपर पवार साहब नाराज हो जाए, जो तुम्हारा फ्यूचर जो हमारे यहाँ हम नहीं कर पाए हमारी अध्यक्षता में, तुम्हारा कोई राजनीतिक नुकसान हो, तो अभिराम तुम एक काम करना कि इस बार मुझे मत बुलाओ। ऐसा नहीं कहा कि मैं नहीं आऊँगा, क्योंकि तुम हमारे मित्र हो।
जी।
वो पीड़ा उनके चेहरे की, उनकी आंखों की, उनका एक सुदामा और कृष्ण की मित्रता का मैं तुरंत प्रणाम आज भी करता हूं। उस दिन में कहा, मैंने कहा कि गोपीनाथ जी, एक ABHIRAM SINGH एक यानी आक्रामक कार्यकर्ता सिपाही रहा है, और अगर सिपाही डर गया तो मित्रता से तो कैसे होगा।
यानी उनके भीतर यह था कि मेरे आने से कहीं आपका नुकसान ना हो।
मुझे कुछ भी थी, हाँ हाँ, तो मैंने किया क्या, हम कहा ठीक है मुंडे जी, मुझे भी मन में आया। मैं तत्काल भागवत साहब जो पर्सनल सेक्रेटरी शरद पवार के जो दिल्ली में बैठते हैं उनको फोन किया। हम कहा भागवत साहब ऐसा ऐसा बात है, मुंडे जी कह रहे थे कि आपके पार्ले वो जन्मदिन में अगर पवार साहब भी आ रहे हैं वो भी, तो कहीं पवार साहब की वो नाराजगी तो नहीं हो जाएगी, कहीं तुम्हारा राजनीतिक नुकसान तो नहीं होगा। जो भी मुंडे सर ने साहब ने कहा था मैंने उनको बताया। भागवत हंसने लगे, बड़े बुजुर्ग हैं, पुणे के हैं, पुणेकर हैं, पार्लेकर कैसा होना चाहिए वो जानते। बोले अभिराम, शरद पवार साहब के मित्र चंद्रशेखर रहे, हर पक्ष में रहे, एक सामान्य कार्यकर्ता रहे, सबको साम, और तुम भी आज आमदार थे, पाँच साल तक मुख्यमंत्री रहे और तुम उनके नेतृत्व में, मुख्यमंत्री के नेतृत्व में आमदार से काम, तुम्हें ऐसा लगता है पवार साहब कुछ नहीं? मैं आग मुंडे जी को बोला और मुंडे जी आए, सबसे पहले आके चले गए शुरुआत में ही। वो मेरी पोती को, मेरी ग्रैंडसन खुशी को आशीर्वाद दिया। मैं उस व्यक्तित्व को, उस बहादुर व्यक्ति को जो एक एहसास है, गोपीनाथ जी कृष्ण मैं कहता था, मैं कहता था, मैं लिटरेचर, गोपीनाथ मतलब कृष्ण।
जी अब अब
तो और इसलिए सुदामा का मैं आज भी प्रणाम करता हूँ। ये है मित्रता, सिर्फ विलास राव के साथ मित्रता नहीं मुख्यमंत्री, या बड़ों के साथ मित्रता नहीं, एक सामान्य सुदामा की तरह अभिराम के साथ मित्रता अभी उनको निभाया है।
जी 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 यानी ऐसा नहीं था। वो न सिर्फ अभिराम, हमने देखा ऐसा नहीं है कि आ, सिर्फ बड़े लोगों के साथ उनके संबंध रहे या मित्रता रही, जमीन से जुड़े कार्यकर्ताओं तक से उन्होंने मित्रता रखी और उसे निभाया। और इसीलिए आपने देखा कि हुजूम का हुजूम उनके पार्थिव शरीर का दर्शन करने के लिए उमड़ पड़ा और उनके अंतिम संस्कार के वक्त भी आपने देखा कि अतः भीड़ वहाँ पर मौजूद थी। मुंबई के लोगों को लेकर, महाराष्ट्र के लोगों को लेकर और वहाँ से जुड़े हुए जो उनके साथी विधायक थे उन लोगों के साथ मुंडे साहब किस तरह का व्यवहार करते थे, क्योंकि माना यह जाता था कि जो कुछ महाजन और मुंडे कह देंगे भारतीय जनता party में आखिर में वही होना है।
निसंदेह प्रमोद महाजन जी जो भी निर्णय लेकर मुंडे जी को बताते थे, उन लोगों की एक रिश्ता बाद में हुआ। वाकई मित्रता प्रमोद महाजन जी और मुंडे जी में एक मित्रता मित्रता थी, रिश्ता बाद में बना है। और जो कह रहे हैं, और प्रमोद महाजन जी भी मेरे घर, मेरा परिवार के साथ, उनके रिश्ते के साथ उनका भी एक मेरा सौभाग्य है। मुझे क्या हुआ, दस वर्ष आमदार रहा, चार बार चुनाव लड़ा, लेकिन आज भी मैं जानता हूं कि उनके चरित्र, उनके कैरेक्टर, उनके भाषण की शैली, और जहां भी सांता क्रूज विधानसभा आज भी दस बारह चौदह पंद्रह चौदह वर्ष हो गया, आज भी मुझे उसी प्यार भाव से जनता देखती है।
यानी आपस में जब
वो भी मुंडे जी का और प्रमोद महाजन जी का एक गुरुवर के रूप में जो मुझे एक गुरु द्रोण के जैसे शिक्षा का जो एहसास है, वो उसका श्रेय मैं देता हूँ।
जी आपको आपको आपके आप खुशनसीब रहे कि महाराष्ट्र की दो बड़ी शख्सियत वो दोनों आपके नज़दीकी रही। हम आपसे उनकी यादें शेयर कर रहे हैं। इस इस बीच हम आपको गोपीनाथ मुंडे से जुड़ा हुआ कुछ और उससे रूबरू कराते हैं। गोपीनाथ मुंडे जी से जुड़ी खबर।
मंगलवार को जैसे ही bjp के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री रहे गोपीनाथ मुंडे की सड़क हादसे में मौत की खबर आई तो किसी को भी एक पल को यकीन नहीं हुआ। पिछले सैंतालीस सालों से राजनीति में सक्रिय थे और सैंतीस वर्ष की उम्र से ही वो हर चुनाव में अपनी जीत पक्की करते आ रहे थे। मुंडे के अचानक हुए निधन से भारतीय जनता party सदमे में है, क्योंकि मुंडे महाराष्ट्र की राजनीति में एक ऐसा कद रखते थे जिसकी वजह से party महाराष्ट्र के अंदर अपनी पकड़ को मजबूत कर सकी थी।
कहा जाता है, bjp sevsena गठबंधन महायुति को अगर किसी ने आला मकाम पर पहुंचाया तो वो मुंडे ही थे। गोपीनाथ मुंडे ही वो शख्स थे जिनकी वजह से bjp और sevsena के बीच गठबंधन कायम हो सका था। sevsena के दिवंगत सुप्रीमो बाला साहेब ठाकरे के साथ मुंडे के काफी करीबी रिश्ते थे। सन 1970 में sevsena ने हिंदुत्व के एजेंडे पर काम करना शुरू किया था। उस समय मुंडे प्रमोद महाजन के साथ कॉलेज स्तर की राजनीति में सक्रिय थे। sevsena ने साल उन्नीस में bjp के साथ गठबंधन कर विधानसभा का चुनाव लड़ा था और party को एक बड़ी जीत हासिल हुई। मुंडे के sevsena के साथ करीबी रिश्तों के चलते ही bjp sevsena महायुति गठबंधन का उदय हुआ, तो वहीं bjp ने महाराष्ट्र की राजनीति में एक नया मकाम हासिल किया। साथ ही मुंडे की सियासी समझ ने उनके राजनीतिक करियर को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया। Bureau report, Lemon News.
न सिर्फ गोपीनाथ मुंडे के सहयोगी, भारतीय जनता party के नेता, उनके कार्यकर्ता, बल्कि पूरा देश इस घटना से दुख, दुख, दुखी हुआ, बल्कि उसमें ये एक जनमानस से जुड़े हुए शख्सियत को खो देने का एहसास इस कदर भरा, आपने देखा कि नाराज़गी तक वहाँ के लोगों ने दिखाई। परली में उनके कार्यकर्ता भी नाराज़ हुए, सरकारी बाबुओं पर, सरकार के मुखियाओं पर उनका गुस्सा भी देखने को मिला। हम बात कर रहे थे अभिराम जी आपके मित्रता की, आपने उनके साथ काम किया, मुंबई की समस्याओं के प्रति वो सजग रहते थे, मुंबई में अपने विधायकों के संपर्क में रहते थे। हम कई कार्यक्रमों में आपको उस दौर में देखा है हमने, जहां आप उनके साथ साये की तरह रहा करते थे। मुंबई के विकास को लेकर उनके जहन में क्या चलता था और अपने साथी विधायकों को वो किस तरह के दिशा निर्देश दिया करते थे, मित्र, मित्रवत भी और बहसियत उनके मुखिया के भी?
एक जहाँ पर जब मैं आमदार था और सांता क्रूज विधानसभा पर एयरपोर्ट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट की प्रॉपर्टी पर बसे हुए कम से कम 25 से तीस हजार झोपड़े थे।
जी।
जब वो गृह मंत्री बने और ऊर्जा मंत्री बने, मैं जाकर आ, मैंने उनको बधाई दी और मैंने ये कहा कि मुंडे जी, ठीक है, मुझे मंत्री पद तो आ, आपकी परिस्थितियाँ ऐसी है कि मुझे लगता है कि दो पार्टियों के भागीदारी में अभिराम का कहीं इस सुदामा का नंबर नहीं लगेगा। लेकिन मैंने कहा कि मुंडे जी, एक मैं आपसे वचन लेता हूँ, आप ऊर्जावान हैं और ऊर्जा आपके अंदर कूट कूट कर भरा हुआ है। पच्चीस हजार झोपड़ों में, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले, यही एयरपोर्ट के बगल जो शास्त्री नगर, न्यू आगरीपाड़ा, गांव देवी, सांता गुरुज का जरी मरी और इसके साथ साथ ये सहार विलेज, बामनवाड़ा, महात्मा फुले नगर, सम्राट अशोक नगर, ये सारे क्षेत्र में कम से कम पच्चीस हजार झोपड़े हैं, उनको लाइट नहीं है। आपको वचन आप मुझे दीजिए, आप मंत्री मत बनाइए लेकिन लाइट दीजिए। बोले तुम, तुम हिकमत लगाओ और तुम हिकमत लगाओ, काम करना मेरा काम है, और मैं उसमें लग गया। और एक आदमी जब कोई चीज लगन से लगता है, मैं पूरा का पूरा ऑफिसरों से मिला, उस समय B S C S company थी, उसके जो भी शाही सर यहाँ पर चीफ सेक्रेटरी थे और ये ऊर्जा के बाद में केंद्र में गए, शाही साहब को मैंने कहा कि आप एयरपोर्ट अथॉरिटी के दृष्टि से कि स्टेट का जो भी होगा एन ओ सी वो होगा, और एयरपोर्ट अथॉरिटी की दृष्टि से मैंने उनसे कहा ये दो लाइन आप लिखकर दीजिए माने सरकार को और ये रिलायंस कंपनी को ये, ये वचन दीजिए एयर इंडिया को कि आपके हम जब when ever as और जब आप बोलेंगे उसका केबल निकालो तो कंपनी बीएससीएस कंपनी, ऊर्जा कंपनी अपने कॉस्ट से वो रिमूव कर लेगी इमीडिएट एक पर्टिकुलर Time में, जिससे एयरपोर्ट अथॉरिटी का अंडरटेकिंग ऐसा तीन चार यानी एक सामान्य लेटर उन्होंने बुलाया, प्रभु साहब थे, ए, एक जोगलेकर थे यहाँ पर, सबको बुला के मैंने लेटर तैयार करा लिया। और उसके बाद, उसके बाद मैं मुंडे जी के सामने रखा। मुंडे जी ने सारे अधिकारियों को बुलाया, एक पिंटो सर थे ऊर्जा के उनके सेक्रेटरी इलेक्ट्रिसिटी और वो सब का, और इस प्रकार से एनओसी तैयार हुई। और कम से कम हाँ, हाँ, और मुझे याद है कि 1996 97 का उस समय 96 97 के बीच में दिया पच्चीस हजार झोपड़ों में, आप पता लगा सकते हैं, मिस्टर नईम खान वहां पर MLA हैं, सब आए, चाहे अब के जितने मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता।
यानी वो आउट ऑफ द वे जाकर भी मदद करने को तैयार रहते थे। जी जी।
उस समय माने प्रमोद महाजन जी के क्षेत्र का जो लोकसभा उस समय वो एमपी थे, उस क्षेत्र में जाकर मैं किसी भी बस्ती वालों से आप पूछेंगे, ABHIRAM SINGH के समय में मुंडे जी ऊर्जा मंत्री थे और पच्चीस हजार झोपड़ों में हिंदुस्तान के किसी शहर में एयरपोर्ट अथॉरिटी पर उसके सारे कागजात।
यानी ऐसा ऐसा नहीं कि केवल वो बीड़ के लिए बल्कि मुंबई शहर के लिए भी उनके भीतर दर्द था।
नहीं नहीं, मुंबई शहर झुग्गी झोपड़ी का विषय को एयरपोर्ट अथॉरिटी पर उन्होंने हिस्ट्री रची, आमदार होने के कारण मुझे श्रेय है, लोगों के दिलों में है, लेकिन उन्होंने कभी पूछा नहीं।
जी जी।
सब अधिकारी को बुलाते थे और सब ये कहते थे।
यानी यानी एक
पुलिस स्टेशन की लफड़ा आई, मुझे यानी सीनियर पीआई काशी मीरा के पुलिस स्टेशन में डायरेक्ट लगा के मैंने दिया, मुंडे जी कान पर लगा के उसको बोले काय रे बाबा आमचा आमदार ABHIRAM SINGH आलेला आहे, तू करणार की नाही, नाहीतर तुम्हाला काय स-, यानी डायरेक्ट एक कोई मंत्री इस प्रकार नहीं किया। मान्य कमिश्नर, म्युनिसिपल कमिश्नर, जिस प्रकार से मुंडे जी के जैसा ये एक दमदार दबंग नेता अगर ऐसा रहे तो कहीं भी जुग, कहीं कोई नहीं। और मैक्सिमम एरिया में उस समय भाजपा को वोट देने वाले नहीं, यानी फिर भी
यानी वो उनके उनके जहन में ये नहीं था कि भारतीय जनता party का वोट बैंक यहाँ नहीं है तो नहीं करना है।
नहीं। और मुझे मालूम था एक बूथ वाइज वोटिंग का था, लेकिन हमने कहा, मुंडे जी बोलते थे अभिराम दलों में मत रहो, उनको दिल जीतो, दिल जीत लोगे तो जैसे हम भी, क्योंकि एक कठिन जगह, बोले अभिराम तुमको कठिन जगह मिली, दूसरी बार चुन कर आए हो, ऐसा करो कि लोगों के दिलों में बैठ जाओ। गोपीनाथ का मित्र जो सुदामा, अगर वो है, आज इसका उदाहरण है।
जी, यानी आपने एक एक अच्छी बात बताई आपने। गोपीनाथ मुंडे जी का ये मानना था कि राजनीति में भले आप करें, राजनीति का जितना भी काम कर सकते हैं करें, लेकिन जगह लोगों के दिलों में बनाओ। और लोगों के दिलों में बनाई हुई जगह का नमूना देखने को ये मिला कि उनकी असामयिक मौत के बाद आपने देखा किस कदर जनता उनके अंतिम दर्शन के लिए उतरी और किस कदर उनके अंतिम संस्कार में हुजूम उमड़ पड़ा। अभिराम जी, आप हमारे साथ, अभिराम जी, अभिराम जी, समय अभाव के कारण हम बहुत सारी बातें नहीं कर पा रहे हैं।
अभी मैं एक और उदाहरण,
गोपीनाथ मुंडे जी को लेकर एक जी बहुत संक्षेप में, क्योंकि समय एकदम खत्म हो गया।
एक सेंटेंस और, हाँ, सम संक्षेप संक्षेप तो मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि वो स्वास्थ्य हेल्थ, क्योंकि यंग थे, डायनामिक, कितना स्वास्थ्य का ख्याल रखते थे।
जी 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 जी।
उन्होंने कहा जिम, मैंने 3 जिम मुझे बनाया, सबका उन्होंने।